Study IQ IAS, अब तैयारी हुई affordable।
Hello everyone, welcome to Study IQ PCS. This is Manish Srivastava. जैसा कि आपको पता है, रोजाना दिन के दो बजे जनरल स्टडीज का एक सेशन होता है और जनरल स्टडीज में सैटरडे के दिन मैं क्या पढ़ाता हूं, तो Geography पढ़ाता हूं। तो आपकी Geography की क्लास आज वापस से लेकर मैं आया हूं, जिसमें हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं। तो इंडियन Geography को हमने स्टार्ट किया था, इंडिया की एक्सटेंट लोकेशन के बारे में हमने बात की थी कि भारत का विस्तार कहाँ कहाँ तक है, भारत की देशांतर रेखाएं, अक्षांश रेखाएं, मतलब लॉन्गिट्यूड लाइन और लैटिट्यूड लाइन के बारे में बात कर ली थी। आज हम इंडिया की बाउंड्रीज के बारे में बात करेंगे, इसकी सीमाओं के बारे में बात करेंगे कि इसके पास frontier बाउंड्री कितनी है, इसके पास Coastal Boundaries कितनी है, कोस्टल स्टेट्स कौन-कौन से हैं, frontier स्टेट्स कौन-कौन से हैं। तो इस बारे में जो है आपकी सारी जानकारियां क्लियर होंगी। तो लेक्चर आखिरी तक जरूर देखिए, तो बहुत सारे नए फैक्ट आपको और पता चलेंगे। तो आज क्या पढ़ने वाले हैं हम, Geography का अगला लेक्चर। ऑलरेडी बहुत सारे लेक्चर्स में कवर कर चुका हूं, तो उन लेक्चर्स को भी आप जो है प्लेलिस्ट में गो थ्रू कर सकते हैं। तो ये Geography के ऊपर, इसकी बाउंड्रीज के ऊपर, इसके अंदर जो होने वाली और भी इंडिया से रिलेटेड जो चीज़ें हैं उन पर हमारी बहुत ज़्यादा जो है सटीक नजरें रहेंगी। तो शुरू करते हैं आज का सेशन, जिसमें हम क्या पढ़ेंगे, इसकी बाउंड्रीज के बारे में पढ़ेंगे। तो देखा जाए तो सबसे पहले अगर हम बात करें, इंडिया जो है, इंडिया एक ऐसा देश है जिसके पास दोनों तरह की बाउंड्रीज हैं। मतलब इसके पास लैंड बाउंड्री भी है और इसके पास वाटर बाउंड्री भी है। वाटर बाउंड्री का मतलब है इसके पास Coastal Boundaries है, मतलब इसकी जो है जल सीमा भी है और ये थल सीमा भी है। तो इसी को frontier बाउंड्री भी कहा जाता है, सीमांत। तो इंडिया के पास कई ऐसे स्टेट्स हैं, जैसे कि हमारे पास अभी कितने स्टेट्स हैं, अट्ठाईस स्टेट्स हैं। तो इन अट्ठाईस स्टेट्स को अगर हम कंसिडर करें तो इन अट्ठाईस स्टेट्स में सोलह स्टेट्स ऐसे हैं, सोलह स्टेट्स ऐसे हैं जिनके पास क्या है, इंटरनेशनल लैंड बाउंड्री, अंतरराष्ट्रीय थल सीमा। मतलब ये सोलह स्टेट्स ऐसे हैं जो किसी ना किसी दूसरी कंट्री को टच करते हैं। इसके अलावा हमारे पास नाइन स्टेट्स और हैं जिनके पास क्या है, Coastal बाउंड्री है।
Coastal boundary का मतलब उनके पास है तटीय सीमा। तो 16 प्लस 9 कितना हो जाता है आपके पास? तो 16 प्लस 9 होता है 25। लेकिन इनमें दो स्टेट्स ऐसे हैं जो दोनों जगह आते हैं, मतलब उनके पास लैंड बाउंड्री भी है, उनके पास वाटर बाउंड्री भी है, उनको थल सीमा भी लगती है और जल सीमा भी रखती है। उसी के बारे में हम डिटेल में बात करने वाले हैं। तो ऐसे दो स्टेट्स और हो जाते हैं जो इस लिस्ट में भी हैं, इस लिस्ट में भी हैं। तो इस तरीके से अगर हम दोनों स्टेट्स की बात करें, एक आता है बंगाल और एक आता है गुजरात। तो बंगाल और गुजरात जो है उनके पास दोनों तरह की बाउंड्रीज हैं। तो 16 प्लस 9 में 16 में भी गुजरात बंगाल है, 9 में भी गुजरात बंगाल है। तो इसको क्या दो बार काउंट करें? तो नहीं, तो इसको नहीं काउंट करेंगे तो ये टोटल कितने हो जाते हैं? 23 स्टेट्स। तो टोटल स्टेट्स कितने हैं इंडिया में? 28 स्टेट्स हैं। तो बचे हुए 5 स्टेट्स कैसे हो गए? 5 स्टेट्स जिनके पास ना लैंड बाउंड्री है ना वाटर बाउंड्री है, जिनको क्या कहा जाएगा? Land locked states. Land locked states मतलब इनको हिंदी में कहा जाता है भू आवेष्टित राज्य, जो भूमि से घिरे हुए हैं, लैंड से कवर्ड है। जैसे आपका हरियाणा है, छत्तीसगढ़ है, झारखंड है, मध्य प्रदेश है, तेलंगाना है, ऐसे 5 स्टेट्स हैं। और ये जो 16 स्टेट्स हैं जिनके पास क्या है? लैंड बाउंड्रीज हैं। लैंड बाउंड्रीज में अगर हम बात करें, गुजरात है, राजस्थान है, पंजाब है, हिमाचल प्रदेश है, उत्तराखंड है, यूपी है, सिक्किम है, वेस्ट बंगाल है, त्रिपुरा है, मिजोरम है, मिजोरम है, मेघालय है, अरुणाचल प्रदेश है, असम है। ये सारे जो रीजन्स हैं इनके पास क्या है? इनके पास लैंड बाउंड्रीज हैं। तो ऐसे 16 स्टेट्स इंडिया के पास हैं और 9 स्टेट्स ऐसे हैं जिनके पास Coastal Boundaries हैं। कौन कौन से हैं? तो गुजरात है, महाराष्ट्र है, गोवा है, कर्नाटका है, केरला है, तमिलनाडु है, आंध्र प्रदेश है, उड़ीसा है और वेस्ट बंगाल है। तो ऐसे 9 स्टेट्स हैं। तो इनको ही समझने की कोशिश करते हैं। तो भाई इंडिया के पास बताया जाता है 15,200 किलोमीटर की क्या है? लैंड बाउंड्री है, थल सीमा है। और 7,517 किलोमीटर की क्या है? इसको 0.7 भी लिखा जाता है। तो 7517.7 किलोमीटर हमारे पास Coastal Boundaries है। तो उनको भी समझते हैं धीरे धीरे करके। तो देखिए, सबसे पहले अगर हम बात करें international boundaries of India, Bharat की जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा है, जो हम बात कर रहे थे कि अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर राजस्थान आ जाता है, ये आपका पंजाब है, पंजाब के ऊपर यहाँ पर है हिमाचल, ये उत्तराखंड है, ये उत्तर प्रदेश है। इसके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे तो ये आपका सिक्किम आ जाता है, सिक्किम के बाद यहाँ पर अरुणाचल प्रदेश है, ये आपका असम है, ये आपका मेघालय है, यहाँ पर आपका त्रिपुरा है, ये आपका मिजोरम है, यहाँ पे नागालैंड है, और नागालैंड से ही थोड़ा सा नीचे आएंगे तो आपको पड़ेगा मणिपुर, फिर मिजोरम आ जाता है। तो यहाँ पर अगर आप स्टेट्स वाइज चीज़ें देखेंगे तो इंडिया के अंदर आपको यहाँ पर तो देखिए ये क्या हो गया है, ये जम्मू कश्मीर बना दिया गया है और ये जो है पूरा का पूरा लद्दाख है। तो ये जितनी भी बाउंड्रीज हैं गुजरात से जो चालू हो जा रही है, गुजरात के बाद राजस्थान, राजस्थान के बाद पंजाब, ये दो यूटीज़ को जम्मू कश्मीर और लद्दाख को, फिर उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, इसके बाद जो है आपका सिक्किम, असम, अरुणाचल, और ये जो पूरी बाउंड्रीज हैं, चाहे वो बांग्लादेश को भी टच कर रहा है, बांग्लादेश तक, ये जो है पूरा का पूरा, इसको कितना बताया जाता है, 15,200 किलोमीटर। ये पूरी की पूरी बाउंड्रीज जितनी भी इन स्टेट्स को टच कर रही है वो कितनी है, 15,200 किलोमीटर। तो यहाँ पे हमने लिखा हुआ है लैंड बाउंड्रीज या frontier बाउंड्रीज कितनी है इंडिया के पास, 15,200 किलोमीटर है। 15,200 किलोमीटर हमारे पास जो है सीमांत रेखा है या फिर आपके पास थल सीमा है। इसके बाद वाटर बाउंड्रीज की बात करें, देखा जाए तो हमारे ये स्टेट्स हैं गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा भी है यहाँ पे, कर्नाटका भी है, तमिलनाडु भी है, केरला भी है, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, वेस्ट बंगाल है। तो इन सारे स्टेट्स के पास कौन सी बाउंड्रीज हो गई, इनके पास हो गई आपकी Coastal Boundaries, कोस्ट लाइन हो गई, मतलब ये आपकी जल सीमा हो गई। तो ये कितनी है इंडिया के पास, तो ये देखी जाती है, तो ये आपका टोटल काउंट आता है 7517 किलोमीटर। तो इसमें जो है कुछ और भी बाउंड्रीज हम काउंट करते हैं, जैसे ये हमारे छोटे छोटे आइलैंड्स हैं, यहाँ पे लक्षद्वीप है, तो इनको हम टोटल बताते हैं। तो इनको टोटल कैसे बताते हैं, क्योंकि ये जो अगर आप देखेंगे गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटका, ये जो है ये 6100 किलोमीटर है और इसमें 1417.7 किलोमीटर आ जाता है किसका, आइलैंड्स का। आइलैंड्स मतलब हमारे द्वीप जो हैं कि इनके पास भी तो बाउंड्रीज हैं, ये भी तो कहीं ना कहीं सी को टच करते हैं। जैसे आप अंडमान जाएंगे तो नॉर्दर्न अंडमान है, मिडिल अंडमान है, सदर्न अंडमान है, लिटिल अंडमान है, कार निकोबार है, लिटिल निकोबार है, ग्रेट निकोबार है, इनके आसपास भी बाउंड्री मिलेगी। केन्नोर आइलैंड के आसपास मिलेगी, मिनिकॉय आइलैंड के आसपास मिलेगी, अमंडवी आइलैंड के आसपास मिलेगी। तो ये टोटल हो जाती है 1417 किलोमीटर। तो मेन लैंड जो है, ये वाला जो पार्ट है, इसका कितना है, 6100 किलोमीटर है, और बाकी जो है वो आइलैंड्स का है 1417 किलोमीटर। तो ऐसे कुल मिलाकर आपका होता है 7517 जो है, इसको 17 जो है कंसिडर कर लेंगे हम। इसके अलावा जो लॉन्गेस्ट कोस्ट लाइन है, सबसे ज़्यादा जो कोस्ट है वो किसके पास है, गुजरात के पास है। देखा जाए तो गुजरात आपको लगता नहीं है, लेकिन अगर आप इसको सीधा कर देंगे, गुजरात ऐसे बार बार जिग जैग हो रहा है, तो इसलिए दिखता गुजरात छोटा है, लेकिन सबसे ज़्यादा किसके पास है, गुजरात के पास है।
1600 किलोमीटर। उसके बाद तमिलनाडु के पास है, महाराष्ट्र के पास है, ऐसे अलग अलग स्टेट्स के पास है। आपको एग्जाम में पूछा जाएगा कि भाई सबसे ज़्यादा कोस्ट लाइन वाला स्टेट कौन सा है, तो गुजरात है। उसके बाद कौन सा है, तो उसके बाद जो है तमिलनाडु है। और सबसे कम किसके पास है, तो गोवा के पास सबसे कम कोस्ट लाइन होती है। तो इतनी बात समझ में आ रही होगी कि इंडिया के, के पास किस तरह की बाउंड्रीज हैं, कितना एक्सटेंड है इसका। इसके बाद अगर हम बात करें तो एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि हमारी नेबरिंग कंट्रीज कौन कौन सी हैं। तो भाई हमारे, हम किसी ना किसी देश को तो छूते हैं, तो ये नेबरिंग कंट्रीज कौन कौन सी आ जाती हैं उस पर थोड़ी सी बात कर लेते हैं। तो देखा जाए तो हमारी नेबरिंग कंट्रीज में एक पाकिस्तान है, इसके अलावा अफगानिस्तान का जो पार्ट है ये अफगानिस्तान को भी हम कंसिडर करते हैं। इसके बाद चाइना है, चाइना के बाद नेपाल दिख रहा है आपको, नेपाल के अलावा भूटान, भूटान के बाद म्यांमार और बांग्लादेश। तो भाई पूछा जाए कि आपकी सबसे ज़्यादा जो बाउंड्रीज हैं वो किस देश के साथ हैं, तो वो है बांग्लादेश के साथ 4096 किलोमीटर। तो देखने में लगता है कम, लेकिन बहुत बड़ी बाउंड्री है, क्योंकि बांग्लादेश को जो है आपका पूरा वेस्ट बंगाल, फिर असम, फिर मेघालय, त्रिपुरा, इन चारों तरफ से यहाँ पर कवर्ड है। उसके बाद चाइना के साथ हमारी मैक्सिमम बाउंड्रीज है। वैसे तो तिब्बत के साथ है, लेकिन तिब्बत को ऑक्यूपाई कर लिया है चाइना ने, तो 3488 चाइना के साथ। फिर जो है पाकिस्तान के साथ है हमारी बाउंड्री 3323 किलोमीटर। अब देखा जाए तो ये याद रखेंगे नेपाल के साथ, नेपाल के साथ जो हमारी बॉर्डर्स हैं वो 1751 किलोमीटर है, काफ़ी चर्चाओं में रहता है। वैसे तो सारे मुद्दे हमारे जितने भी पड़ोसी देश हैं उनके साथ बहुत अच्छी चीज़ नहीं चलती, जैसे चाइना और पाकिस्तान के साथ तो हमारे कभी ना कभी कंट्रोवर्सी चलती रहती है। नेपाल भी बॉर्डर्स को लेकर कई बार चीज़ें कहता रहता है, तो नेपाल का एग्जाम में पूछा जा सकता है। 1751 किलोमीटर है। नेपाल के बाद सीधे म्यांमार आ जाता है, जिसको बर्मा कहा जाता था पहले, और म्यांमार के साथ 1643 किलोमीटर अच्छी लंबी खासी बॉर्डर है। इनको ही हमने यहाँ पर एक आइलैंड था कोको आइलैंड, नेहरू जी ने ये कोको आइलैंड जो है म्यांमार को गिफ्ट दिया था, पहले अंडमान में ही आता था, वो इंडिया का ही था। इसके अलावा भूटान के साथ हमारी 699 किलोमीटर है, काफ़ी पीसफुल कंट्री है भूटान। इसके साथ हमारे कोई भी तरह के ऐसे कंट्रोवर्सी या हमारे लड़ाई झगड़े नहीं होते हैं। उसके बाद अफगानिस्तान जो कि अब तालिबान हो चुका है, तो ये 106 किलोमीटर है। मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स की जो वेबसाइट है उसमें 106 किलोमीटर है। कई सोर्सेज में आपको 108 भी मिलेगा, 121 भी मिलेगा, लेकिन जो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स हमारी मान रही है, जो पीआईबी वगैरह योजना वगैरह मैगजीन में भी आता है, तो वो अफगानिस्तान को 106 किलोमीटर मानते हैं। तो ये याद रखेंगे। तो सबसे ज़्यादा बाउंड्रीज आपको याद होनी चाहिए कि सबसे ज़्यादा बाउंड्रीज हमारी किसके साथ है, तो सबसे ज़्यादा है हमारी बांग्लादेश के साथ, बांग्लादेश के बाद चाइना, चाइना के बाद पाकिस्तान, पाकिस्तान के बाद नेपाल, नेपाल के बाद म्यांमार, म्यांमार के बाद भूटान और भूटान के बाद अफगानिस्तान। तो ये सारे हमारी कंट्रीज कैसी हो गई, तो ये कंट्रीज हो जाती हैं आपकी, जिनको कहा जाता है हमारी नेबरिंग कंट्रीज है, हमारे पड़ोसी देश हैं। तो इन्हीं सारे देशों को जो हम टच करते हैं तो इसमें कितने आ जाते हैं, 1500 200 किलोमीटर, 15,200 किलोमीटर किसको टच कर रहे होंगे अब हम इन्हीं देशों को टच कर रहे हैं।
इसके अलावा आपसे यहाँ से कुछ इंटरनेशनल बाउंड्रीज के बारे में भी पूछा जाता है, तो उसको भी थोड़ा सा देख लीजिए। तो देखा जाए तो यहाँ पर आपको एक लाइन दिख रही है जिसको कहा जाता है एलओसी, ये है लाइन ऑफ कंट्रोल, और इस तरफ है आपकी जिसको कहा जाता है एलएसी, ये है लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल। ये हमारी लाइन एलएसी जो है वो किसके साथ है, चाइना के साथ है, और एलओसी किसके साथ है, तो पाकिस्तान के साथ है। तो ये सीज फायर लाइन स्टैब्लिश किया गया है। एलओसी लगभग 700 किलोमीटर से ज़्यादा है। पाकिस्तान के साथ हमारी पहले थोड़ी सी बॉर्डर कॉमन है जिसको इंटरनेशनल बाउंड्री कहा जाता है, और इस इंटरनेशनल बाउंड्री का नाम है रेड क्लिफ लाइन। तो रेड क्लिफ लाइन भी है हमारी। यहाँ पर देखा जाए तो देखिए ये जो पूरा रेड दिख रहा है आपको, ये रेड वाला जो पार्ट है इसको क्या कहा जाता है, Red Cliff line. Red Cliff line जो थे, रेड क्लिफ को जब भारत पाकिस्तान बंटवारा तय हो गया था तो रेड क्लिफ के नाम पर एक कमेटी बनाई गई थी। रेड क्लिफ कभी भारत नहीं आए थे और लगभग बताया जाता है एक सप्ताह में उन्होंने भारत पाकिस्तान की सीमा को निर्धारित कर दिया था। उनको कोई भी नॉलेज नहीं था ऐसा, इसलिए आज भी विवाद होता है। कई ऐसी चीज़ें जो इंडिया में होनी चाहिए थी वो आपके पाकिस्तान में उन्होंने कर दी थी, इसलिए कई बार बातचीत होती रहती है रेड क्लिफ के नाम पर। रेड क्लिफ जो बॉर्डर है इस समय ये ईस्टर्न पाकिस्तान था जब भारत का बंटवारा हुआ था, पार्टीशन हुआ था, ईस्टर्न पाकिस्तान था, इसलिए इस लाइन को आज इंडिया बांग्लादेश लाइन को भी क्या कहते हैं हम, तो इंडिया बांग्लादेश को भी आप याद रखेंगे कि इंडिया बांग्लादेश को भी क्या कहा जाता है, तो इंडिया बांग्लादेश जो है इनको भी रेड क्लिफ लाइन ही कहा जाएगा, क्योंकि रेड क्लिफ ने इंडिया पाकिस्तान की बॉर्डर्स को तय किया था। उस समय ईस्टर्न पाकिस्तान था। 1971 में इंदिरा गांधी, जनरल मानिक शॉ, ये जो जब प्रधानमंत्री थी इंदिरा गांधी, तो मानिक शॉ ने जो है कि युद्ध किया था और बांग्लादेश जो लिबरेशन फोर्स थी वहाँ पर जो है बहुत ही फेमस नेता थे जिन्हें बंगबंधु कहा जाता था या फिर फादर ऑफ बांग्लादेश जिनको मुजीबुर रहमान कहा जाता है, जो मुक्ति वाहिनी के वहाँ के वो थे, उन्होंने जो है बांग्लादेश की आज़ादी में बहुत बड़ा रोल प्ले किया था। तो उसके बाद 1971 में बांग्लादेश एक अलग से जो है कंट्री बनकर आया। तो इसके कारण हमारी जो बाउंड्रीज थी वो पहले से ही रेड क्लिफ लाइन थी। तो यहाँ पर जो है इंडिया पाकिस्तान जो इंटरनेशनल बाउंड्री है उसको भी आप रेड क्लिफ लाइन बोलेंगे। इसके अलावा जो इंडिया चाइना बॉर्डर है उसको क्या कहा जाता है, तो उसको कहा जाता है मैकमोहन लाइन। देख लेते हैं ये कुछ चीज़ें जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अगर हम बात करें तो यहां पर आपको मिलेगा ये जो है पूरा का पूरा पाकिस्तान के साथ ए टू बी, ये हमारी इंटरनेशनल बाउंड्री। ये मैं जम्मू कश्मीर के साथ ही बता रहा हूँ मेनली। इस इंटरनेशनल बाउंड्री को आप क्या कहेंगे? इसको आप कहेंगे रेड क्लिफ लाइन। इसके बाद जो बी टू सी है इसको कहा जाता है L O C, line of control. और जो ये सी टू डी है इसको कहा जाता है A G P L, actual ground position line. तो ये लगभग 700 किलोमीटर है, ये आपकी 150 के ऊपर है, ये भी 150 के ऊपर है। इस तरीके से ये विवादास्पद जो क्षेत्र है इसको आप इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर कह देते हैं, यही पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर है जो कश्मीर के अंदर इतने इश्यूज चलते हैं। और यहीं पर आप देखेंगे जो सियाचिन वाला जो पार्ट था इसको चाइना ने कवर कर लिया था, यहाँ पर आ जाती L A C, line of actual control. तो ये कुछ जो है आपकी बॉर्डर्स के बारे में फैक्ट आपको याद रखने हैं कि भाई इंडिया पाकिस्तान, इसके अलावा पाकिस्तान जो है बांग्लादेश भी पहले पाकिस्तान ही था और ये दोनों ही पहले इंडिया थे। तो रेड क्लिफ ने आकर इनका नामकरण किया और डिफाइन किया, तो इनको कहा जाता है रेड क्लिफ लाइन। इसके अलावा आपसे इंडिया चाइना बॉर्डर के बारे में पूछा जाए तो इंडिया चाइना जो है वो है मैकमोहन लाइन। इसके अलावा आपसे पूछा जाए कि भाई पाकिस्तान जो पहले इंडिया ही था और अफगानिस्तान, इनकी बॉर्डर को क्या कहा जाता है, तो इसको कहा जाता है दुरंड लाइन। दुरंड कमेटी ने इस्टेब्लिश किया था जब एंग्लो अफगान वॉर हो रहा था, उसके बाद ये लाइन सेटअप की गई है। तो आज पाकिस्तान और अफगानिस्तान की बॉर्डर को आप दुरंड लाइन कहेंगे। तो ये चीज़ आपको पता चल गई। इसके अलावा line of control, line of actual control मैंने यहाँ पे आपको बता ही दिया है, तो ये फैक्ट आपको समझ में आ गया होगा। इसके बाद देखिए <coughs> कौन कौन से हमारे स्टेट्स हैं जो बाउंड्री शेयर करते हैं किस किस के साथ, बांग्लादेश के साथ, नेपाल के साथ, तो ये भी देख लेते हैं। वैसे तो मैं बता ही चुका हूं कि ये टोटल कितने स्टेट्स हैं, 16 स्टेट्स हैं। सबसे पहली स्लाइड में मैंने आपको यही बताया था कि हमारे इंडिया के 16 ऐसे राज्य हैं, 16 ऐसे स्टेट्स हैं जो किसको टच करते हैं, हमारे पड़ोसी देशों को, मतलब इंटरनेशनल बाउंड्रीज वो क्रिएट करते हैं। जैसे बांग्लादेश को आप देखेंगे तो वेस्ट बंगाल, मेघालय, असम, त्रिपुरा आ जाता है, मिजोरम आ जाता है। अब वेस्ट बंगाल को आप जब कोस्टल बाउंड्रीज में पढ़ेंगे तो ये बे ऑफ बंगाल को भी टच करेगा, बे ऑफ बंगाल को टच करता है। इसके अलावा जब आप पाकिस्तान में देखेंगे तो यहाँ गुजरात है, गुजरात अरेबियन सी को भी टच करेगा।
तो ये जो सारे देश लिखे हुए हैं यहाँ पे कि भाई बांग्लादेश को वेस्ट बंगाल टच करता है, मेघालय टच करता है, असम करता है, त्रिपुरा करता है, मिजोरम करता है, तो ये जो है आपके 16 स्टेट्स टोटल काउंट होते हैं। तो आप बोलेंगे कि सर क्या इनको एक एक को जोड़ते जाएं और ये पूरे क्या 16 हैं? तो ऐसा नहीं है, कई जगहों पे रिपीटेशन भी है। जैसे कि वेस्ट बंगाल को देख लीजिए, वेस्ट बंगाल बांग्लादेश को भी टच करता है। इसके अलावा वेस्ट बंगाल की जो बॉर्डर है, वेस्ट बंगाल की जो बॉर्डर है वो आपको यहाँ पर दिखेगी, नेपाल में भी टच कर रहा है। इसके अलावा जो है आपका भूटान को भी टच कर रहा है। तो ये तीन जगह पे आ जा रहा है। तो तीन जगह पे आने के बाद आप इसको काउंट कितना करेंगे, सिर्फ एक ही बार करेंगे। तो इसलिए ये जो 16 स्टेट्स आपको मिलेंगे वो कैसे मिलेंगे, इसमें से सब, सब में आपको एक बार काउंट करना है। तो एकदम हम वेस्टर्न मोस्ट से चलते हैं। तो सबसे पहले पहला स्टेट क्या हो जाएगा आपका, गुजरात हो जाएगा। तो गुजरात देखिए कहाँ कहाँ आएगा, गुजरात जो है वो पाकिस्तान में ही आएगा, तो इसको एक स्टेट कंसिडर कर लिया हमने। दूसरा अगर हम बात करें राजस्थान, राजस्थान भी पाकिस्तान में ही आएगा, इसको मान लेते हैं दूसरा। इसके बाद जो है आपका पंजाब आएगा, पंजाब ये हो जाएगा तीसरा, तो पंजाब हो गया आपका थर्ड। अब पहले जम्मू कश्मीर को माना जाता था, वो यूटी हो चुका है, लद्दाख भी यूटी हो चुका है, तो उनको कंसिडर नहीं किया जाता, लेकिन जम्मू कश्मीर यूटी हो गया। तो यहाँ से तीन स्टेट्स मिल गए, सोलह में हमारे तीन स्टेट्स हो गए। उसके बाद आप ऊपर जाएंगे तो लद्दाख पड़ेगा, और लद्दाख से जैसे ही नीचे उतरेंगे हिमाचल आ जाएगा। तो हिमाचल कहाँ आता है, चाइना में आता है, तो ये हो गया चार। तो हिमाचल प्रदेश जो है वो आपका चौथा स्टेट हो गया। हिमाचल प्रदेश के बाद उत्तराखंड आता है, तो उत्तराखंड हो गया पांच। अब देखिए उत्तराखंड जो है वो आपका चाइना को भी टच करता है, और जब हम नेपाल की बात करते हैं तो नेपाल में भी आ जाता है, तो दोनों जगह कॉमन है। तो अभी हमारे पांच ही स्टेट्स हुए हैं। इसके बाद अगर हम बात करेंगे उत्तराखंड के बाद आ जाता है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश ये पांचवा आपका हिमाचल उत्तराखंड हो गया, और सिक्स्थ है यूपी। यूपी को आप देखेंगे तो वो नेपाल को टच करता है, नेपाल को। इसके बाद जो है आपका सेवन नंबर पे बिहार आ जाएगा। बिहार भी देखेंगे आपको किसको टच कर रहा है, तो नेपाल को टच कर रहा है। इसके बाद बिहार के बाद आ जाता है वेस्ट बंगाल। तो वेस्ट बंगाल जो है अगर आप देखेंगे तो वेस्ट बंगाल बहुत सारे देशों को टच करता है। तो ये तीन जगह कॉमन है, मैंने आपको पहले भी बताया। वेस्ट बंगाल बांग्लादेश को भी टच कर रहा है, वेस्ट बंगाल नेपाल को भी टच कर रहा है, और वेस्ट बंगाल भूटान को भी टच कर रहा है। तो यहाँ पर हमारे आठ स्टेट हो गए। नाइन्थ स्टेट में आप सिक्किम लिख सकते हैं, तो यहाँ पर आपको सिक्किम भी दिख रहा है। इसके बाद अगर हम बात करें टेंथ स्टेट की, तो सिक्किम के बाद आप अरुणाचल प्रदेश को बता सकते हैं। अरुणाचल प्रदेश आपको यहाँ पर दिख रहा है, सिक्किम भी यहाँ पर दिख रहा है, तो सिक्किम को हम एक ही काउंट करेंगे, तो दसवां हो गया। फिर असम को काउंट कर लीजिए, असम जो है आपको यहाँ पर भी मिल रहा है। इसके अलावा असम जो है आपको <clears throat> यहाँ पर भी मिल जाएगा, तो असम भी हो गया। इसके अलावा त्रिपुरा की बात कर लेते हैं तो त्रिपुरा आपको यहाँ मिल रहा है। मेघालय की बात कर लेंगे तो मेघालय आपको यहाँ पर मिल रहा है। इसके अलावा मिजोरम की बात कर सकते हैं हम, तो मिजोरम आपको यहाँ पर मिल गया है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो आपका अरुणाचल हो गया है, अरुणाचल प्रदेश को हमने कवर कर लिया है, असम को हमने कवर कर लिया है, त्रिपुरा को कर लिया है, मेघालय को कर लिया है, मिजोरम को कर लिया है, मणिपुर रह गया है। मणिपुर की अगर हम बात करें तो यहाँ पर देखिए किसको टच कर रहा है मणिपुर, म्यांमार को टच कर रहा है, तो पंद्रह हो गया और सोलह स्टेट हमारा नागालैंड हो गया। तो ऐसे सिक्सटीन स्टेट्स आपको मिलेंगे जो जिनके पास क्या है, लैंड बाउंड्रीज है। तो सोलह स्टेट्स ऐसे हैं जिनके पास लैंड बाउंड्रीज है, लेकिन मैंने आपको बताया था वेस्ट बंगाल इसके पास बे ऑफ बंगाल को भी टच करता है और गुजरात जो अरेबियन सी को भी टच करता है, तो इनके पास दोनों तरह की बाउंड्रीज हैं। अगर एग्जाम में पूछा जाए ऐसे कौन कौन से स्टेट हैं जिनके पास लैंड बाउंड्री भी है, वाटर बाउंड्री भी है, तो उसमें आएगा वेस्ट बंगाल और गुजरात का नाम। इसके बाद नेक्स्ट अगर हम बात करें तो इसके बाद जो है आप देखेंगे इंडियन स्टेट्स जिनके पास कितने स्टेट्स हो गए, तो मैंने बताया था अट्ठाईस स्टेट्स, जिसमें से आठ यूटीज हैं आपकी। तो frontier स्टेट्स जो है सोलह मैंने आपको गिनवा दिए, बाकी नौ स्टेट्स कौन कौन से हैं, तो इसमें गुजरात और वेस्ट बंगाल जिनके पास दोनों तरह की बाउंड्रीज है, जो मैंने अभी आपको बताया। इसके अलावा इसी में नौ स्टेट्स कैसे होते हैं, गुजरात होता है, महाराष्ट्र होता है, गोवा होता है, कर्नाटका होता है, केरला होता है, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और वेस्ट बंगाल। ये ऐसे नौ स्टेट्स हैं। तो ये जो है हमारे इतने स्टेट्स हो गए जो लैंडलॉक्ड हो गए, सॉरी कोस्टल बाउंड्रीज वाले हो गए। तो one two three four five six seven eight nine, तो इस नौ में से गुजरात और वेस्ट बंगाल दोनों जगह आएंगे, ये याद रखना है। इसके अलावा लैंडलॉक स्टेट्स हैं, क्योंकि देखा जाए तो अट्ठाईस स्टेट्स में मैंने आपको क्या बता दिया कि भाई सोलह स्टेट्स हैं जिनके पास लैंड बाउंड्रीज हैं, नौ स्टेट्स हैं जिनके पास कोस्टल बाउंड्रीज हैं, तो सिक्सटीन प्लस नाइन ट्वेंटी फाइव है, लेकिन दो दोनों जगह कॉमन है तो ट्वेंटी थ्री हो जाता है, तो बचते हैं पाँच। तो पांच स्टेट कौन कौन से हैं, तो मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, तेलंगाना और हरियाणा, ये ऐसे लैंडलॉक स्टेट्स हैं, पहली स्लाइड में बता चुका हूँ। लार्जेस्ट स्टेट की बात करें तो एरिया वाइज राजस्थान है, छोटा गोवा है, पॉपुलेशन वाइज यूपी है और सबसे छोटा सिक्किम है। तो ये चीज़ आपको पता चल गई। इसके बाद अगर हम बात करें तो देखिए इंडियन स्टेट्स और उनकी यूनियन टेरिटरीज कौन कौन सी हैं, तो एक यूनियन टेरिटरीज पे बहुत सारा बार क्वेश्चन पूछा जाता है। देखा जाए तो 1954 में फ्रांस की जो कॉलोनीज थी उनको हमने इंडिपेंडेंट कराया था और 1961 में गोवा को इंडिपेंडेंट कराया था। तो उससे पहले ये उन्हीं की टेरिटरी हुआ करती थी। तो जो फ्रांस की कुछ टेरिटरीज थी जिनको आज पुडुचेरी बोला जाता है, वो इंडिया में कहाँ कहाँ है, तो आपसे पूछा जाए तो चार जगह हैं। एक जो है केरला के पास यूटी पड़ती है जिसको क्या कहा जाता है, माहे। ये जो है ये कौन सी है आपकी, माहे है।
इसके अलावा एक पुडुचेरी जो है वो तमिलनाडु में है, इसको पुडुचेरी कहा जाता है, जो इसकी कैपिटल भी है। इसके अलावा कराईकल, ये भी तमिलनाडु में आती है। और एक जो है आपकी आंध्र प्रदेश में, जिसको कहा जाता है यनम, इसका नाम है यनम। तो ये अलग अलग पुडुचेरी आपके इंडिया में है, जिसमें एक यनम हो गई, माहे हो गई, पुडुचेरी हो गई और कराईकल। तो इन पे 1954 तक फ्रांस का शासन था, फिर हमने इसको इंडिपेंडेंट करा लिया। अब ये इंडियन यूटीज हैं। आज भारत में आठ यूटीज हैं, जिसमें अंडमान निकोबार सबसे लार्जेस्ट यूटी है, फिर चंडीगढ़, दादर नागर हवेली और दमन एंड दीव को हमने एक ही बना दिया है। दिल्ली सबसे पॉपुलस्ट है। इसके अलावा पुडुचेरी, जिसको मैंने बताया चार पार्ट्स में है, लक्षद्वीप जिसकी कैपिटल कावरती है, स्मॉलेस्ट है और पॉपुलेशन भी यहाँ सबसे कम है। लद्दाख जिसकी लेह समर कैपिटल और कारगिल विंटर कैपिटल है। जम्मू इसकी श्रीनगर और जम्मू कैपिटल्स होती हैं। तो ऐसी आठ यूटीज हैं इंडिया में अभी। इसके बाद अगर हम बात करें तो आपसे पूछा जाएगा सबसे ज़्यादा कौन सा स्टेट जो है बाउंड्री शेयर करता है, तो यूपी के पास सबसे ज़्यादा स्टेट्स हैं, आठ स्टेट्स को यूपी टच करता है। और पॉलिटिकल यूनिट वाइज बात करें तो नाइन पॉलिटिकल यूनिट्स का मतलब एक यूटी को भी टच करता है जो दिल्ली है। तो ये क्वेश्चन आपको आ सकता है एग्जाम्स में कि भाई कौन सा स्टेट है जो सबसे ज़्यादा दूसरे स्टेट्स को टच करता है, तो यूपी उत्तराखंड को टच करता है, हिमाचल प्रदेश को करता है, हरियाणा को करता है, राजस्थान को करता है, मध्य प्रदेश को करता है, छत्तीसगढ़ को करता है, झारखंड, बिहार, और ये जो है पॉलिटिकल यूनिट्स। तो स्टेट वाइज आए तो UP share boundaries with eight states, आठ राज्यों के साथ करता है। <clears throat> और वहीं पर अगर हम बात करें पॉलिटिकल यूनिट वाइज तो आठ स्टेट्स प्लस न्यू दिल्ली, तो नाइन पॉलिटिकल यूनिट्स को करता है। इसके अलावा असम की बात करें तो असम भी कितने के साथ करता है, सेवन स्टेट्स के साथ करता है। और कर्नाटका अभी बहुत ही नए तौर पर यहाँ दो तीन स्टेट्स में एग्जाम्स पूछा गया है। तो देखिए ये कर्नाटका है, तो कर्नाटका के इस तरफ जो है आपको तेलंगाना मिलेगा, यहाँ पर आंध्रा मिलेगा, इस तरफ आपका तमिलनाडु है, यहाँ पर आपका केरला है, यहाँ पर आपका गोवा है और ये आपका महाराष्ट्र है। तो ये अभी कई एग्जाम्स में पूछा गया था, इसलिए ये चीज़ याद रखेंगे कि असम तो सात स्टेट्स को टच करता है। सात स्टेट्स कौन से? वेस्ट बंगाल के अलावा जो सेवन सिस्टर स्टेट्स हैं, जो सात बहनों वाले राज्य कहा जाता है, सेवन सिस्टर स्टेट, उनके नाम आपको जरूर पता होने चाहिए, उस पर भी डिस्कस कर लेंगे। तो देखिए कर्नाटका को टच कर रहा है गोवा एक स्टेट, महाराष्ट्र दो स्टेट, तेलंगाना तीन स्टेट्स, आंध्र प्रदेश चार स्टेट्स, तमिलनाडु पांच और केरला छह। इसके अलावा असम की बात कर लें तो असम को क्या करता है, तो असम को सेवन सिस्टर्स टच करती हैं। अब ये सेवन सिस्टर्स कौन कौन सी हैं, तो इसमें अरुणाचल है जिसकी ईटानगर कैपिटल है, असम खुद ही हो गया। देखिए यहां पर आपको समझ में आ जाएगा, ये है वेस्ट बंगाल, <clears throat> ऊपर कौन सा है, तो यहां पर आपको अरुणाचल प्रदेश दिख रहा है, ये आ जाता है क्या आपका, यहां पर ये है आपका सिक्किम, और ये वाला जो है ये है भूटान।
इसको आप क्या कहेंगे, ये है भूटान। तो देखिए सेवन सिस्टर स्टेट्स में असम कितने स्टेट्स को टच कर रहा है, अभी आपने देखा सात। तो एक वेस्ट बंगाल को टच करेगा, एक अरुणाचल प्रदेश, इधर नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, मेघालय और सातवां वेस्ट बंगाल। तो ऐसे सेवन स्टेट्स को टच करता है। और सिक्किम ये पूछा जाता है कि एग्जाम में कौन सा स्टेट सेवन सिस्टर्स का पार्ट नहीं है, सात बहनों वाले राज्य में कौन सा नहीं आता, तो सिक्किम नहीं आता है। इसके अलावा असम की कैपिटल दिसपुर, मणिपुर की इम्फाल, मिजोरम की आइजवॉल, मेघालय की शिलोंग, त्रिपुरा की अगरतला, नागालैंड की कोहिमा। तो ये बहुत ही बेसिक सी जानकारी है, सभी को पता होती है, तो इसको तो मैं मान के चल रहा हूँ आप लोगों को आ, आ रहा होगा ये। इसके बाद देखिए हमने बात करी थी कि भाई इंडिया के अंदर एक टाइम जोन है जिसको कहा जाता है आईएसटी, इंडियन स्टैंडर्ड मेरिडियन। तो इंडियन स्टैंडर्ड मेरिडियन की बात करें तो ये जो है आपका कहाँ पर है, तो इसी को कहा जाता है 82.5, 82.5 डिग्री ईस्ट। जब मैंने टाइम जोन्स आपको बताए थे तब मैंने ये इंफॉर्मेशन आपसे शेयर करी थी। ये यूपी की एक जगह है जिसका नाम है मिर्ज़ापुर, वहां से निकलती है, लेकिन ये इंडियन स्टेट्स को पास करती है। कौन कौन से इंडियन स्टेट्स को पास करती है, तो ये यूपी में तो मिर्ज़ापुर से निकलती है, इसके बाद मध्य प्रदेश में आती है जो सिंगरौली से निकलती है मध्य प्रदेश के, इसके बाद छत्तीसगढ़ से निकलती है, आंध्र प्रदेश से निकलती है और तेलंगाना। पहले चार ही स्टेट से निकलती थी, अब ये पांच हो चुका है, तो ये जो है याद रखेंगे। इसके अलावा पासेस थ्रू नैनी नियर प्रयागराज, तो प्रयागराज जो है वो आपका नैनी मिर्जापुर में ही पड़ता है, इलाहाबाद के पास, तो वो जगह पूछी जाती है, मिर्जापुर से नैनी के पास से निकलता है। इसके अलावा इंडिया के बीचों बीच से एक लाइन और निकलती है जिसको कहा जाता है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। तो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो है जिसको कहा जाता है कर्क रेखा, ये कितने स्टेट से निकलती है, तो आठ स्टेट से निकलती है। कहाँ से, तो भाई अगर हम बात करें तो इसमें सबसे पहला स्टेट आ जाता है गुजरात। गुजरात का अहमदाबाद इसके इस तरफ है। इसके बाद राजस्थान आ जाता है, राजस्थान के बाद आता है मध्य प्रदेश, और एमपी में एक जगह है जिसका नाम है सांची। ये सांची के पास से, मतलब सांची अगर कोई जाएगा तो सांची के पास ही एक बोर्ड है जो बताता है यहाँ से क्या निकल रहा है, आपका ट्रॉपिक ऑफ कैंसर या कर्क रेखा पास हो रही है। इसके बाद जो है छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ में एक जगह है जिसका नाम है अंबिकापुर, ये अंबिकापुर से निकलती है। फिर आपका झारखंड है, झारखंड से जो है रांची के आसपास से मिलता है। फिर आपका वेस्ट बंगाल आ जाता है, फिर त्रिपुरा आ जाता है और फिर मिजोरम आ जाता है।
तो ऐसे कितने स्टेट्स हो गए आपके? आठ स्टेट्स हो गए। तो इन एट स्टेट से पास होती है one two three four five six seven और एट। तो इंडिया का थोड़ा सा एटलस उठाइए, चीज़ों को देखना स्टार्ट करिए और मैप के ऊपर अच्छे से इन्फॉर्मेशंस गैदर करिए। ये बहुत ही बेसिक से पार्ट है जो वैसे तो पढ़ाने भी नहीं चाहिए, आप लोग सिविल सर्विसेज के लिए पढ़ रहे हैं तो आपको इंडिया के बारे में इतनी बेसिक इन्फॉर्मेशंस पता होनी चाहिए। लेकिन बेस जो है, मैंने जैसा शुरू में कहा था कि हम एकदम बेसिक से पढ़ना चाह रहे हैं, तो आपके जिन्होंने नहीं पढ़ा है तो एटलस को धीरे धीरे उठाइए, इंडिया का मैप बनाइए, इंडिया में कौन सा स्टेट कहाँ है आपको पता होना चाहिए, त्रिपुरा कितने स्टेट्स को टच करता है या कितनी बाउंड्रीज को टच करता है। कई ऐसे छोटे छोटे क्वेश्चन से केबीसी भी आप देखेंगे तो उसमें भी पूछे गए हैं। तो ये एटलीस्ट आपको इंडिया जिस देश में आप रहते हैं वहां की बेसिक इन्फॉर्मेशन तो आपको पता होनी चाहिए, कौन सा स्टेट कहां पर है, कहां से कौन सी बाउंड्रीज टच होती हैं। तो ये जो है बोला जाए एकेडमिक का बहुत ज़्यादा पार्ट नहीं है और ऐसा बोरिंग पार्ट भी नहीं है, आपको आना चाहिए। तो जो जितनी भी चीज़ें मैंने आपको बताई हैं इनको अच्छे से गो थ्रू कर लीजिए। इसके अलावा कोई दिक्कत आती है <clears throat> तो इन सोशल मीडिया हैंडल्स पे आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, मुझे मेल कर सकते हैं, इसकी पीडीएफ ले सकते हैं। और भी कोई तरह के आपके फीडबैक्स हो, <clears throat> कुछ भी आपको लगता है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए। जो भी आपके फीडबैक्स होते हैं उस पर हम लोग बिल्कुल, जैसे मैं पर्सनली भी कमेंट्स पढ़ता हूँ और आपके कई तरह के जो फीडबैक्स होते हैं उसको हमारी फिर टीम के साथ डिस्कस किया जाता है और उसके बेसिस पर आपके लिए और भी जो चीज़ें बेहतर की जा सकती हैं उस पर काम किया जाता है। तो ऐसा बिल्कुल मत सोचिएगा कि आप लोगों के कमेंट्स जैसे आते हैं कि कुछ चीज़ें सेशंस के ऊपर भी, तो उन सारी चीज़ों को पढ़ा जा रहा है। और भी कोई सजेशंस है तो आप बिल्कुल लीजिए। कुछ चीज़ें होने में थोड़ा सा टाइम लगता है लेकिन ज़रूर होंगी। तो होप सारी चीज़ें आपको क्लियर हुई होंगी। और भी कोई चीज़ होगी तो आप बिल्कुल बताएंगे। Thank you very much for watching this. Have a great day.
Study IQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।